जब आप financially strong होते हैं, आप किसी country से मांग नहीं रहे होते हैं, चाहिए वो कोई भी country हो, चाहिए बारत हो या कोई दूसरा मुलक हो, तो उस वक्त आपको जाहिर है, लोग आपके साथ बैटना भी पसंद करते हैं, लोग ये बताना भी पसंद करते हैं, कि वो आपके fan हैं, ले काची में हो, या पाकिसान के किसी भी हिस्से में हो, वो बिजनस में बहुत successful हैं, और शायद यही वज़ाए क्यूंकि अमिच्छा साब जो हैं, वो भी गुजराती हैं, और मोदी जी भी गुजराती हैं, तो उनका main focus जो हमेशा से रहा जो, के लोग भी बात करते हैं, और म आपने अगर वो सर्वे देखा हो, तो क्या कहना चाहेंगे आप उसके उपर? इस वक्त भारत की economy और foreign policy और बाकी चीज़े, even education system जिस तरह से चल रहा है, तो वो इस वक्त आप कह लिजे के इसिया की सबसे बड़ी country बनने जा रहा है, इससे पहले हम चायना, चायना का नाम स किया जा सकता है, क्योंकि आप किसी भी country को तभी उस कर सकते हैं, जब वो economy उसकी वी को और उसे पैसों की जरूरत हो, जैसे पाकिस्तान के साथ हुआ था कि अमेरिका ने पाकिस्तान को इस्तिमाल किया था, अफगानिस्तान में ड्रोन अटेक्स करने के लिए, और उसमें अ CEO थे Pepsi के जो के Indian origin है, क्या कहना चाहेंगी, एक तो Indian Prime Minister, US में उसके लावा जो business trycon है, दुनिया के बड़े-बड़े businessmen है, उनमें भी mostly Indians इस टेम US में, क्या US पे कबज़ा होने जा रहा है, इंडिया का? नहीं, मुझे नहीं लगता के US पे इंडिया का कबज़ा होने जा रहा है, लेकिन ऐसा जरूर है, कि इतने सालों में पिछले कई, आप समझें, 10 या 20 साल में, अगर वैसे तो ख़र हमेशा सही, लेकिन 12 साल से, जो है, वो इंडिया ने अपने आपकी एक position बनाई है, और उस में दिखाई दे मोधी जी के, और क्यूंके अमेरिका को भी बहुत जरूरत होती है, कि जब वहाँ पे elections हों, तो उस वक्त ना सिर्फ funding की, बलके जो इंडियांज वहां रहते हैं, उनके votes की भी बहुत जरूरत होती है, और वो हर हाल में जाहर है कि पाकिस्तान से जादा विश के हमारे टीवी चैनल ने उसको proper coverage दी होती, जो बिलकुल भी नहीं दी गई, जो स्रिफ और स्रिफ हमारी बेवकूफी की वज़ा से ऐसा हो रहा है, लेकिन पिर भी ये जरूर है, कि जाहर उसमें सारे important शक्सियत जो हैं भारत से वो भी पहुंचे और वो यकिनान cover कर रही है, coverage पुरी दुनिया में मिल रही है, newspaper, पता नहीं क्या क्या लिख रहे हैं, पिये मोदी की तारीफ में, यहां पे सवाल है, यह उटता है, आपने पाकिस्तान का जिकर किया, पाकिस्तान की मीडिया का जिकर किया, तो खौजा आसफ ने, साहब हमने recently statement दी, उन्हों definitely होगी, कि उन्होंने बोला है कि अगर relation बेहतर होते हैं, यह ना हो कि हमें, आप मुश्किल फैसले करने पे मुझबूर करें, यह कोई दमकी थी, या कोई तरला था, या क्या चीज़ थी, मुझे statement की ऐसाच समझ नहीं आई, नहीं, definitely आप साही कह रहे हैं, यह statement मैंने भी उनकी सुनी है, इस statement को मैंने भी cover किया था, लेकिन मैं यही कह रही हूं कि वो क्या कहना चाहरे हैं, साफ साफ बताएं, क्या वो अमेरिका से पैसे मागना छोड़ देंगे, क्या वो किसी कि समकी, क्या इंडिया को धंकी लगा हैं, कौन सा मुश्किल फैसला करेंगे, लेकिन बात सारी है, कि इस वक्त पौजा असिफ हो, या पाकिस्तान के कोई भी मिनिस्टर हो, उनको थोड़ी सी इतियात करनी चाहिए, और उल्टे सीधे statement ना दें, जिससे और इनकी कमजोरी जो है, वो दुनिया के सामने आजाए, अमेरिका से पैसे मांगना छोड़ देंगे या अमेरिका पैसे देना छोड़ देगा? हलाकि ये इनकी अपनी जबान बाज़ दफा होती भी नहीं है. अच्छा, अच्छा, ये चीज़ जो पियम मोदी के जो विजट के दुरान हमने नोटिस की है, कि स्टेंडिंग ओवेटिंग बहुत बार हुए है, इसके लावा अगर देखा जाए, तो वहाँ के कांग्रेसमेन सेलफीज ले रहे हैं वकाइदा, मतलब ये एक बहुत बड़ी बात है कि यूएस ऐसा कंट्री और इंडिया के प्राइम निस्टर जब वहाँ पे गहे हैं, सेलफीज ले रहे हैं, एलन मस्क ने ये बोल दिया कि मैं प्यामोदी का फैन हूँ, अभी तो पाकिस्तान से भी बहुत से फैन उठ रहे हैं, लेकिन क्या दुनिया को ज़ुरत पड़ चुकी है प्यामोदी जैसे लीडर्शिप की? देखें, जब आप फाइनेशली स्ट्रॉंग होते हैं, आप किसी कंट्री से मांग नहीं रहे होते हैं, चाहिए वो कोई भी कंट्री हो, चाहिए बारत हो, या कोई दूसरा मुलक हो, तो उस वक्त आपको जाहिर है, लोग आपके साथ बैटना भी पसंद करते हैं, लोग य आते हैं, आपको इन्वाइट भी नहीं करते हैं, और इस किसम की सुरतेहाल होती है, तो मेरे खियाले है, यहीं सिर्फ एक फर्क है, और जाहिरा आपको अच्छा लगे, किसी को अच्छा लगे, या बुरा लगे, लेकिन एकॉनमी को तो स्ट्रॉंग किया है, आप या मोद हैं, और जो फॉरिन पॉलिसी है, वो भी इंडिपेंडेंट है, अगर कुछ लोग जो पाकिस्तान से बात करते हैं, यानि कि हमारे शोज में भी आते हैं, और बात करते हैं, तो उनका ये भी कहना था, कि जो ये विजिट है, मोदी जी का, यूएस का, वो हमारे गा रहे थे, जो अक्सरी इमरान खान और बाकी दूसरी जो पलिटिकल पार्टिजम को ले के उता रहता है, वही होता रहा और हमने इसको टोटली इग्नोर किया है, अपने टीवी चैनल्स किया तक, लेकिन सोचल मीडिया से हमें सारी खबर मिल गई है, वो एक अलग बात है इसका पाकिस्तान को फाइदा क्या हुआ, इंडिया को क्या नुकसान हुआ, मतलब अगर हमने कवर नहीं किया, हमारे मेंस्ट्रीम मीडिया ने कवर नहीं किया, तो इंडिया को कोई नुकसान हुआ है, यह सिर्व हमारी मेंटालिटी बताई गई है, यह सिर्व हमारी जैलि नहीं हम सारी दुनिया के आगे अपना कटोरा लेके जाएंगे लेकिन हम बारत से कुछ सीखने को तरह नहीं है ठीक है रिसेंटली जो शबाज श्रीफ साब है पाकिस्तान के प्राइम निस्टर फ्रांस गे हैं उनकी एक वीडियो वाइरल हुई है उसके उपर भी बहुत ज्यादा ट्रोलिंग की जा रही है सोशल मीडिया पे तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि मतलब एक लेडी आफिसर है उनसे अम्बरेला ली गई है और वो बारिश में भीग रही है क्या ये ऐसी जो काम है या ऐसा कुछ एक्टिविटीज है ये जाने अन्जाने में हो जाता है या फिर आप मेंटली तोर पे हाजर नहीं होते हैं या कन्फ्यूज होते हैं नहीं में ख्याले कुछ जाने जाने में हो गया होगा अच्छा एक अच्छा गैस चारी दिखा रहे थे मगर भूल गया कि वो लेड़ी ऑफिसर जो है वो बिचारी बारिश में रह गई तो वो शेबाई शरीफ साब आपको पता है कभी माइक फेक देते हैं कभी उनके इसके स किया करते थे बड़े अच्छे भाशन देते थे लेकिन काम इम्रान खान से भी नहीं हुआ तो अब शेबाई शरीफ साहब हैं ठीक है उनसे बात बात करनी उनको नहीं आरी लेकिन काम भाराल उनसे भी नहीं और आप देखते हैं कि जो अगली गर्मेंट आएगी वो क्या क दो जाए रहिए यह – और मुझे बहुत मुष्किल लाग रहे हैं आई-ई-एम-एफ के चुंगल से हम बाहर निकल पाएं, अल्ला करे कि हम आज ही निकलें, लेकिन अगर एक, तो जब हम कःज़ा देने के लिए करज़ा ले रहे हैं, और फिर उसको दुबारा उसे उसको रीफंड करने के लिए फिर से करणा ले रहे हैं तो शायद ये बहुत मुश्किल और मुश्किल तरीन होता जाएगा मैं इस्रो और नासा का जो डील होने जा रही है आपस में वो मिलके प्रोजेक्ट करने जा रहे है एक टाइम पे जब मैं स्टूडेंट था मतलब स्कूल में था कालिज में था बताया जाता था कि दुनिया की सबसे बड़ी स्पेस एजनसी नासा है नासा पूरी दुनिया में जितने भी प्रोजेक्ट होते है स्पेस के हवाले से उसे लीड करती है आज उस नासा को इसरो की थरुष क्यों पड़ी देखें ये तो हमेशा सही होता है कोई ना कोई दूसरा आगे बढ़ता है और जो पहले से कंपनीज कोई काम कर रही होती है उन्हें कंपिटीशन भी आता है और उसके साथ साथ अच्छा है कि अगर मिलके काम कर रहे हैं तो लोगों को जादा सीखने का मौका मिलेगा लेकिन पाकिस्तान में ना तो इस तरह की चीज़ों के उपर बाचीत होती है ना कोई आप देखते हैं कि ना कोई टॉक शो होता है ना ही किसी किसम की कोई वर्क शॉप कोई खास चल रही होती है और ना ही हमारे स्टूडन्स उस तरफ जाते हुए हमें दिखाई देते हैं चुंकि हमने इस किसम का महौल क्रियेट ही नहीं किया है वहना आपने देखा होगा कि दो-ती दिन पहले जिस तरीके से लाल मस्जित के लोग निकले थे, इसलामाबार की रोड्स ब्लॉक की गई थी, हमने असल में ये वाला कल्चर और ये वाली ससाइटी डिवेलप की है, पाकिस्तान ने लास्ट फॉर्टी से फिफ्टी एर्स में ये क्रियेट किया है, हमने कोई काम की बात, के नासा की बात हो रहिए या किसी और काम की साइंस पर बात हो रही है, बलकि एक पिक्चर थी, बड़े इंट्रस्टिंग मुझे मिली उसमें ये दिखाय गया था कि कोवर्ट के जमाने में जो पाकिस्तान में वो सिरिभ country, मुला-ुला की picture नी पाकिसनगे के कि वो दौाइग कर रहे हैं और बस जैसे पड़ British कांट्रिज है या काफिर कंट्रिज हैeyed हम धून में वैक्सिन बना रहे हैं. तो जिस दिन हम इस चीज़ में से निकलेंगे और हम यह सोचेंगे कि हमने भी वैक्सिन बनानी है, हमने भी कुछ साइंस में काम करना है, उस दिन पाकिसिन ठीक होगा. मैं, जैसे हम यह कहते हैं कि पूरी दुनिया पाकिस्तान के खेलाफ साजिश में मसरूफ है, साजिश की जाती है, साजिश हो रही है कही ना कही मुझे अब ऐसा लगने लगा है कि पाकिस्तान के जो हुद लीडर है, वो सोची, समझी, साजिश के थ्रू हमें एक ट्रैक पे लेके चल रहे हैं, हमें rational thinking से दूर रखा जा रहा है, जो हमारे असल issues हैं, हमें उनसे दूर रखा जा रहा है, हमें practical thinking, practical analysis से दूर रखा जा रहा है, मतलब हम आज भी यही कहते हैं कि जी दौा करें, no doubt, दौा हमारा एक मजब का concept है, लेकिन practically भी हमें कुछ करने की जुरूरत है, यह सोच हमें कैसे आएगी, मतलब दुनिया की जितने भी developed country हैं, या developing countries हैं, वो यही पहले practical और फिर दौा के concept को मानते होंगे, लेकिन हम कहते हैं, दौा करो, सब ठीक हो जेगा, और इसके उपर बात रिलीजन में दौा की जाती है, रिलीजन में इबादत भी की जाती है, लेकिन बात सारी यह है कि जिस दिन हम अपनी textbook को change करेंगे, जिस दिन हम उसमें से कुछ पढ़ाई लिखाई की जो चीज़ें हैं, वो add करेंगे, उसमें से religion निकालेंगे, दुनिया की कौन सी कंट्री है, आप बता दीजे मुझे, जहां पे school colleges में religion पढ़ाए जाता हो, जिसे पाकिस्तान में होता है, सरीफ और सरीफ पाकिस्तान में होता है, और कहीं नहीं होता है, कि आप जिस कंट्री पे रह रहे हैं, महाँ पे आपको religion की भी book पड़नी है, ऐसा कहीं नहीं होता, सरी पाकिस्तान में होता है, और यहीं वज़ाए, कि हम अभी ता कुस्टोनेज में रहे हैं, अफगानिस्तान में भी ऐसा होता होगा, आइड़ों नो कि अफगानिस्तान में, मैंने कभी सुना नहीं, लेकिन हो सकता है, होता हो, लेकिन I'm not sure about it, लेकिन पाकिस्तान में बाहराल होता है, और यहीं हमें जो है स्टोनेज में ले जाने के लिए कापी है, ऐसे ही है, अच्छा मैं यह बताएं, पी एम मोदी साहब ने बहुत बड़ी स्टेटमेंट दिया और यह बहुत इंट्रेस्टिंग बात है, इंडिया's progress is world progress, मतलग इस बात में जो इन्होंने यूएस में यह statement दिया, इस बात में बड़ा दम नजर आ रहा है, और बहुत बड़ी बात नजर आ रही है, यानि इंडिया progress करेगा, तो ही world progress करेगा, देखें world progress करेगा या नहीं करेगा, लेकिन सबसे पहले region तो progress करेगा obviously, और world तो उसके बात आ जाता है, जाहिर है, इस वक्त भारत की economy और foreign policy और बाकी चीज़े, even education system जिस तरह से चल रहा है, तो वो इस वक्त आप कह लिजे के इसिया की सबसे बड़ी country बनने जा रहा है, जिससे पहले हम चाइना, चाइना का नाम सुनते थे बच्पन से और वो पूर वो पूरे region का सोचेंगे, सिर्फ और सिर्फ बारत का नहीं, और इसके बाद ही सब लोग जो आगे बढ़ पाएंगे, और बाकी अगर world की वो बात करते हैं, तो world तब भी पहुंच जाएंगे, लेकिन सबसे पहले इस region की तरफ जो है, खास तवज्यों देनी होगी प पाकिस्तानी मुझे चाहिए, हमारे लीडर्स को चाहिए कि अगर एशिया से कोई power उठ रही है और वो भी हमारी neighbor में है, तो हम sport करें, relation बेहतर करें, positive सोचें, positive सोचेंगे तो शायद अगले का भी फाइदा होगा और हमारा भी फाइदा होगा, लेकिन ऐसी सोच रखेंगे इंडिया के साथ relation बेहतर बना रहा है, चाइना से बदला रहने के लिए इंडिया के साथ relation बेहतर बना रहा है, आपको लगता है कि इंडिया किसी भी US हो, या रशिया हो, या चाइना हो, या कोई भी power हो, उसकी बात में आएगा, और अगर बात में आना होता, या किसी के हा भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इंडिया जो है, वो किसी भी ब्लॉक का हिस्सा बनेगा, या किसी भी तरह से इंडिया को इस्तिमाल किया जा सकता है, क्योंकि आप किसी भी कंट्री को तब ही उस कर सकते हैं, जब वो एकॉनमी उसकी वी को और उसे पैसीं की जरूरद हो जैसे पाकिस्सा के साथ हुआ था क्या अच्छान के साथ हुआ था अप्र हमेरिका को कुछ ने करना था वा जब आ Towards अधा को नीह कुछ नहीं करना था उने सॉव हमें पैसे देने था और उसके बाद अटैक सा रहे हैं दॉक्टर जे शंकर के जी हमारे independent foreign policy है और वो किसी के भी under नहीं है बिल्कुल ऐसे ही है मैं मुझे यह बताईएगा कि ऐसी situation में पाकिस्तान के प्राइमनिस्टर हो पाकिस्तान के politicians हो या पाकिस्तान की senior leadership हो हमें Prime Minister Modi India के Prime Minister Modi साथ से क्या सीखने की जरुत है या हमारे leadership को क्या चीज सीखने की जरुत है उनको business सीखने की जरुरत है क्यूंके मोधी जी है गुजराती और हमारे याँ भी जो गुजराती families हैं चाहे वो कराची में हो या पाकिस्तान के किसी बीश्ते में हो वो बिजनस में बहुत सक्सेस्फूल है और शायद यही वज़ा है क्योंके अमीच शास भाब जो हैं वो भी गुजराती है और मोदी जी भी गुजराती है तो उनका मेल फोकस जो हमीचा से रहा जो के लोग भी बात करते हैं और मुझे खुद भी ऐसा लगता है कि वो बिजन इंडिया सबकी आँखों में आखे डालके बात कर पा रहा है क्योंके वो किसी से जहाद उधार ले के उनके प्राइम मिनिस्टर नहीं गए के जी साओधी अरब के क्राउंड प्रिंस से ले ले और वो कहें जी मलाइशी आप अपने लिए वापिस कर दो या अमेरिका पहु जासे इंडिपेंडन्ट हो गई और बाकी चीज़ें भी आप देख रहे हैं कि हर कंट्री उनको बिला रही है और बिठा रही है तो यह एक एक जो है यह चीज़ पूरी दुनिया में एकसेप्ट की जाती है जिसके पास पैसा होता है उसकी वावा तो होती है बिल्कुल और secondly पैसे के लावा मैं यह समझता हूँ वीजन के लियर होना जुरूरी है आपकी कोई भी स्टेटमेंट हो उस्टेटमेंट पे काइम रहना जुरूरी होता है तो फिर दूसरे कंट्री आपे ट्रस्ट भी करते हैं और आपके साथ रिलेशन बेहतर रखना भी चाहते हैं अच ठ्रवेस पाकिस्तान भी होगा हो सकता है कि पाकिस्तान भी हो क्यूंके जाहर है के बारत बिल्कुल हमारे साथ एक कन्ट्री है और हर चीज उनकी जबान हो चाए इस प्वाइब हो बाचीट हो आपकी एकानुमी को भी बेहतर साइट पे लेके जा रही है, आपको इंटरनेशन लेवल पे एक रिस्पेक्ट भी दिलवा रही है, इवन इंडिया की लोग बहुत प्रोड फील करते हैं, जब मेरी बात होती है, वो कहते हैं हमें लीडर जो मिला है, हमारे लिए ये खुशकि ठीक है, बहुत अच्छा लगा मैम आपसे बात करके लास्ट में, अगर आपके सारी डिस्केशन को आप एक दो लाइन में वाइंड आप करें, आप क्या कहना चाहेंगी, कि ये जो पीम मोदी का साथ का यूएस का विजट है, आने वाले टाइम में इंडिया यूएस रिले में सामने आने वाला है? इंडिया के पास बहुत कुछ है दुनिया को आफर करने के लिए, चाहे वो पैसा दे कर समान लेना हो, चाहे वो उनके पास जो है वो लोग मौजूद हैंसे, जो कई फील्ड में काम कर सकते हैं, और चाहे वो आईटी डिपार्टमेंट हो या कोई भी दूसरा डिपार्टम सेरी मोजारेओ दूसरा आउर तर दूसरा दे कर सकते हैं, त्सक्रागे या सेरी में कर साक दाए के भी आदिरकारवार।